नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल पीकेस कोचिंटर यूटूब चैनल दोस्तों बिहार बोजगे नया पेटर्न का नुसार हमें इस बार कोच्चन लिए कर आए है कलास साइंस का कोच जो है सो कलास टेंट का मुटली पीपर दोजार करें है एक नमबर आपको दिखाते कैसे प्रसेस होता है आज का यह वीडियो आपको कहीं जाना नहीं एकदम ठान लेनी है कि जब तक कोशन पूरे याप नहीं हो जाता तब तक कहीं पी नहीं जानी है और देखते हैं कि आप कितने प्रशना जवाब दे पाते हैं जिसे कि आगे से आने वाले सभी वीडियो मिले नहीं, तो आगे से वीडियो नहीं मिलेगी, तो फटा-फट से सब्सक्राइब कर लिजी, तो देखिए सबसे पहला नंबर प्रशन क्या कह रहा है, कि द्रिस ये प्रकास में किस बर्ण का त्रंग दैर अधिकतम होता है, आपक करते जिए कि आप कितने प्रशन का बिल्कुल सही जबाब दे पा रहा है, चलिए अगला प्रशन देखिए क्या कह रहा है, कि इंदर धनुस का बनना किस घटना पर अधारित होता है, या किस पर घटना पर अधारित होता है, काफी बढ़िया कोशन है, आप्सान के प्रकास का परबर, तन परकास का पोवर, तन परकास का बन भी शेपड या फिर इनमे से कोई नहीं, तो देखें, इंद्र धर्णुस का जो बनना होता हुआ, परकास की बन भी शेपड पर धालित होता है, यानि कि option आपका C number हो जाएगा तो जो बची option C number दे रहते हैं उनका बिल्कुल correct उतर है अभी तक इस वीडियो को like ने किये हैं तो like जरूर किजिएगा अगला देखे प्रशन कहा रहा है कि समान्य मानों के लिए दूर बिंदू कितना होता है समान्य मानों के लिए जो दूर बिंदू होता है आपसे परिशा में पूछा जाता है एक दूर बिंदू और एक निकट बिंदू तो देखे option क्या कहा रहा है कि 25 cm, 25 mm, 25 mm या फिर अनन्त तो देखे जब भी आपसे दूर पूछेगा तो आपको अनन्त होगा और जब भी आपसे नजदीक पूछेगा या निकट पूछेगा तो उसमें आपको 25 cm होगा ता यहाँ पर दूर पूछ रहा था इसलिए इसका उतर हो जागा option D number चलिए आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्ण की तो देखे काफी संदार प्रश्ण है अगला नंबर प्रश्ण हो कहा रहा है कि aspectum प्राप्त करने के लिए किसका उप्यो किया जाता है बहुत बार यह question पूछा जाता है option दीखे कर र क्याता है अगला जो प्रश्ण है काफी संदार प्रश्ण है कि aspectum में किस रंग की किरान का वेचले यानंि जूगा जो कम होता है अगला अप्सन कहते है कि में नंबर प्रश्ण क्या कहा रहा है काफ़ी important question है और question कहा रहा है कि हमारे सरीर में pH कितने परास के बीच कारे करता है जो हमारे सरीर होता है हमारा जो सरीर होता है वो pH कितने परास के बीच कारे करता है option देखे कहा रहा है कि 6.0 से लेकर के 6.8 के बीच या फिर 7.0 से लेकर के 7.8 या 2.1 से लेकर के 3.8 या 5.1 से लेकर के 5.8 तो इसका बिल्कुल जो correct उतर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा option B number की 7 10.0 यानि की 7.0 से लेकर की 7.0 8 के विच कारी करता बिल्कुल याद करके रिखेगा तो फाटाफट जबाब देते रही है और लाइक कर देजिये पहले अभी तक लाइक नहीं गया है या नमबर प्रेसन के रहा है की Baking Pounder का अंडो सूतर क्या होता है कापी important question है Baking Pounder पते हिए option तो यह यह या याद करके रिखेगा बहुत बार यह देखा जाता, आपके परिक्षा भी पूछा जाता है तो जो बच्ची option C दे रहे थे, उनका बिल्कुल correct उतर है आप count करते जिए कि आप कितने प्रश्ण का उतर सही दे पा रहा है अगला देखे प्रश्ण कहा रहा है कि निमलेखित में कौन बिजातिय योगिक है बिजातिय खाने का मतलब क्या हो गया कि कौन जो है इसमें से अलग है चार option में से तो देखे यहाँ पे चुना पतर खगड़िया और संग्मरमर जो दिया गया है वो तीनो एक ही है लेकिन यहाँ पे जो प्लाश्टर और पेरिस दिया गया है वो अलग है यानि कि यही आपका बिजातिय हो जाएगा तो option जिसका भी डी है उनका बिल्कुल करेक्ट उतर है अगे बात करते हैं अगले नमबर प्रशन की तो देखिए अगला जो प्रशन कैया नहीं करते है लेकित अमलों में से कौन प्रबल अमल है प्रबल अमल एक होता है द्रुबल अमल एक होता है प्रबल अमल तो प्रबल अमल इसमें से आपको बताना है कि प्रबल अमल जो है वह कौन है चार आपको दिया गया है जैसे लेक्टिकॉम एसकॉर्बिकॉम स्वर्फियुलिकॉम य या फिर व्रिशर से थारक्षिन का तो फिर आगे से आपको वीडियो नहीं मिल पाएगे और काफी कम समय आपके पास बचा हुआ है अगला प्रश्न कहे रहा है कि बीधूत का कौन बीधूत का स्वरूत्म चालक होता है या निकि सुचालक होता है कौन बीधूत का स्वरूत्म सुचालक होता है आपका option देखे कहे रहा है कि CU, AG, AL या फिर AP या निकि option यह नबर कहता है copper, silver, aluminium या फिर iron तो क्या होता है सिल्वर होता है यानि कि एजी होता है तो एजी क्या होता है काफी बढ़ियां जो होता है वह सुचालक होता है न तो इसलिए क्या हो जागा एजी आपका एंसर हो जागा सिल्वर आगे बात करते हैं अगला प्रश्ण की, तो देखिं, अगला प्रश्ण कह रहा है काफी बडियां परश्ण हैं, और प्रश्ण कह रहा है कि जल की अस्थाई को ठोरता को हटाने के लिए किसका उप्यूow किया जाता है? जल की अस्थाय को ओठोरता को दूर करने के लिए किस का उपयों कहाँ जाता है बेकिंग सोडा का, धोने का सोडा का, बिरेंजक चूर का या फिर इन में से कोई नहीं किस का उपयोँ कहाँ जाता है तो बिल्कुल इसका correct जो उत्तर हो जागा क्या हो जागा जेल की अस्थाई को ठोड़ता को हटाने के लिए किसका प्रियू करेता बाभू तो किया जाता है धोने का सोड़ा का तो आप्सन हो जाएगा बी नंबर और हाँ एक जी जिन भी बच्चों को अगर धोने का सोड़ता का बिल्कुल करेक्ट उतर पता होगा धोने का सोड़ा को प्यों के जाता है लेकिन ये भी प्रशन आपके परिच्छा में पूछा जाता है कि धोने का सोड़ा का अनुसूत्र क्या होता है अनुसूत्र क्या होता अगर आपको पता है तो बता दिए नहीं तो आपको नेक्ट वीडियो में आपको बता देंगे अ कि लिए होता हैया जांँ कुलत करकए क्वाला गारे जम्यादेत को उत्तल धर्कण निहिसा हमको तो यहां तक पता चली है कि इसका उत्तल दरपढ़ ही होगा लेकिन फिर भी आपको डाउट्स रहती है तो एक बार आप भी चेक कर लीजगा लेकिन वैसे इसका एंसर आपको उत्तल दरपढ़ ही होना चाहिए क्योंकि हमने भी देखा काफी ज़्यादा गेस पेपर में कौनसा अमल पाय जाता है अर एक काफी संदार कोशन है आफ़को बता देते हैं कौन काउस जो है तो फॉर्मी कॉल भी आपका हो जाएगा ठीके तो आपको इस चीज़ ध्या रखनी है अगर आप बात करते हैं अगला चीज़ की क्या क्या आपको याद करके रखनी है तो एक तो चीटी का डंक वाला याद करके रखना है उसके बाद से निम्बू में कौन समल पाया जाता है इसको बताईए अगर जिनको भी पता है निम्बू में और सिर्का में कौन समल पाया जाता है बस इतना अगर निम्बू सिर्का और चीटी के डंक में और दही में कौन समल पाया जाता है इतना याद करके लिए कि इस में से कोई न ये पाप के परिख्या में जरूर आ जाएगा तो इन सभी के बारे में जिनको पता होगा वह हमनी नीचे कमेंड करके जरूर बताएंगे ठीक है चलिए अगले दीके question क्या कह रहा है question कि सम्तल दरपन्द वारा बना पर्तवीम होता है जो सम्तल दरपन्द होता है उसमें बना पर्तवीम किस प्रकार होता है option कहा रहा है कि वास्तविक होता है कालपनिक होता है या फिर दोनों होता है या फिर इनमें से कोई नहीं होता है समतल दरपन जोरा बना परत्वीम किस प्रकरक होता है तो देखे समतल दरपन जोरा बना परत्वीम जो होता है वो आपका कालपनिक होता है हाना option अपका B होगा क्या होगा काल्पनिक होता है काफी बची इसका वास्तविक देंगी तो वास्तविक नहीं होता है इसका option हो जागा B नम्मर काल्पनिक होता है अगले दिखें प्रश्न क्या कह रहा है अगले जो प्रश्न हम से भी क्या कह रहा है तो देखिए दातों का जो 6 पर रंब हो जाता है वो मुह का पी एच मान जो है 5.5 से कम हो जाता है तो होना सुरू हो जाता है यानि कि option हो जाएगा B number ठीक है चलिए और एक चीज़ आपको पताना चाहेंगे आप एक सब्जेक्टी में question याद करके रेखेगा कि दन तस्तिचा कौन मादों में मानों में मादा जननतंतर का भाग नहीं है यानि कि जो चार option आपको दिया गया इसमें से कौन जो है वह मादा जननतंतर का भाग हैं ही नहीं आपका option दिखे कर रहा कि अंडासे अंडासे के बारे में पढ़े होंगी गरभासे गरवासे के बारे में पढ़े जनतनतर का या भाग नहीं होता है तो इसलिए इसका इंसर क्या हो जागा option C number हो जागा अगला question काफी important question है कि पराग कोस में होते हैं पराग कोस में क्या होते हैं बाहेदल होते हैं, अंडासे होते हैं, अंडप होते हैं या फिर पराग कन होते हैं तो देखिए प्राग कोस्त में जो होते हैं वो प्राग कन होते हैं क्या होते हैं प्राग कन होते हैं यानि कि आपसे अंक नहीं चेंज किया जाता है अगर पूछा जागा तो यही आपके परिक्षा में पूछ दिया जाएगा अक्सर यही देखा गया है कि जब भी पूछा ग निकालने के लिए पी बराबर 100 यानि कि सो बटे एफ होता है कब होता है जब मान फोकस का सेंटीमीटर में दिया गया हो तो यहां पर देख रहें कि 50 सेंटीमीटर दिया गया यानि कि सेंटीमीटर में दिया गया है तो सो बटे एफ लगेगा तो यहाँ पि बरबर क्या हो जागा 100 यानि कि 100 बटे यहां पर एफ कमाण कितना दियागा 50 तो क्ता दीजी तो क्या हो जागा पचास में 100 से भाग दियागा तो हो जागा काफी संदार question है और question देखे कहरा है परकासरोग,braidip,t या फिर non तो देखी, परकास के किरणड़ोग के समकम लोग कहते हैं, किरणप Advent और किरणप Advent कितने परकार के होते हैं आप में ते मैं नीचे कमेंट में जरूर बताएग क्यूंकि आपके लिए ये भी ज़ादा इंप्टेंट होता है कि प्रकास की किरुनपुंज ब्याक्य किजिए तो उसका आप लोग कौन कौन से प्रकार होता है उसका प्रकार का नाम हमें बता दीजिए चलिए कि हाँ आपके त्यारी बहतर हो पा रही पूछा जाता है तो चीन परपाटी नियम आप पड़े होंगे उसमें क्या बताया गया है उसमें धनात्मक होती है और सभी दूरिया कहां से मापी जाती है आपको 500 प्लस कोशन जो हम आपको करा रहा है लगातार बीना ओप्सन का उसमें भी इस सारे कोशन को हम आपको बता र रहा है वह जरूर देखेंगी 500 प्लस कोशन आपको केवल अब्जेक्टिव करा रहा है बीना ओप्सन का जैसे कि आपको बेतर त्यारी हो सके तो वह वीडियो आप जरूर देखिएगा अना चलिए तो बात करते हैं उसमें सारे चीज़े बता रहा है तो यह सारे चीज़े nbert को यह सब हना ौर्ट जाना चलिए अगल्य कोषान को खूतर है और कोस्टर निस को कहते है फ्र उत्तर को हम लुग क्या कःते हैं अब ही सारी और यह några जारी काते नौभ क्या कोस्टर है तो उत्र निस को क्या कहते हैं अभी सारी लैंस काते है या निरी और ओतर लेंज को अभी सारी लेंज करते हैं उतर लेंज को क्या करते हैं अभी सारी ठीक है चलिए अगला जो कोशन कह रहा है वो कह रहा है कि और लेंज को क्या कहते हैं तो यहां पर लेंज को आप सारी कहते हैं यानि क्या अप्शन हो जागा क्या चीज़ सी नंबर हो जाग गर देखेह कुशन क्या कहा रहे काफी संदार कुशन है और कुशन कह रहे कि कौ state pays क pos summer क्लिंडार्व छाइब नहीं प्रयूण कियाبة है तो पांद सु प्लस सुब्र मिडियों का अपको बता दिया क्या होता है गश्य डी नमबर डी नमबर आपका क्या हो जागा बिल्कुल करेक्ट उतर हो जागा अगला देखिए क्या कहा रहा है अगला कोशन कहा रहा है कि किस से दरपन से हमेशा बस उसे छोटा अपरत भी मनता है यह सारी कोशन आपको कंप्लेट हम करा दी है और देखिए कोशन आपको जो क से पढ़कर कि बहुत एच्छे अंग से पास हुए और इस साल प्रयास है कि इस साल आप लोग और भी बेटर अंग से बहुत ही बड़ी अंग से पास होंगी और पास होंगे भी तो कह रहा है कि किस दरपड से हमेस्था बस्तू से क्या बनता है चोटा परत्वी मनता है तो बन क्या करते हैं उसको देखने के लिए काफी एजी होता है असान होता है तो हम लोग उसका प्रियोग करते हैं यानि कि हजामती दरपण में इसका प्रियोग किया जाता है और आप हम भी बता दीजिएगा कि ओतल दरपण को प्योग कहां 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 किया जाता है अगला कोशन दे और कौन कौन होते हैं किनको किनको पता है आप हमें नीचे कमेट करके बता दीजिए या लाइक करके हमें बता दीजिए कि आप लोग को हाँ इसका उतर पता है कि परकास के परतन के दो नियम होते हैं कौन कौन नियम होते हैं और एक चीज आप याद करके जरूर रखेंगे कि परकास के अपोवरतन के कितने नियम होते हैं ये भी कुशन आपके लिए काफी ज़्यादा इंपोटेंट होती है चलिए अब देखें ये सारी चीजे हम आपको यहीं पी बताते चले जा रहा है अब यह ऐसा नहों कि किसी बच्चों को बूरा लगे देखें हम आपके लिए कह रहा हैं कि आप लोग इस तनी चीज़ को आप याद कर लिजेगा इससे क्या होगा कि आपके पास समय कम है तो आपको पहले नहीं पता चलिएगा तो आप पढ़ लिजेगा अब ऐसा नहों कि हम ओडल पेपर करा रहा हैं हम नहीं चाहते हैं कि आपका कोई भी दिख्कत हो कोई वी ऐसा प्रषन हो जो हम आपको नहीं बता है अन इसाई कोशन हम स्क्यूस करते हैं बता दे इनके तो तो व push लागतार देखें विए सारी वीडियो उनको दिक्कत नहीं होगा अगला को सेने के कर रहे है कि मुकलं द्मार अल्लेंगिंग जनना होता है मुकलं दौरा है cemetery मतर में सैमाल मैं पर प्लाजमोडं में मुकलं द्मार जो अल्लेंगिंग pana होता है वह खिस्य यानि ऑप्सलिकों आपको क्या होगा बिल्कुल करेक्व कुस्छन करह रहा है कि फोटोग्राफिक camera का अभिद्रिय से किसका बना होता है फोटोग्राफिक camera का जो अभिद्रिय से होता है किसका बना होता है तो उत्ता lens का बना होता है यानि option हो जाएगा क्या चीज A number किसका बना होता है उत्ता lens का बना होता है यानि option A अगला देखे question क्या है तो नीचे comment में अगर बताना चाहें तो बता सकते हैं अगला देखिये प्रशने क्या कह रहा है अगला जो प्रशने हम सभी का काफी important question और question कह रहा है कि एक के ओतल दरपड की focus दूरी 10 cm दे गई हो तो उसकी तिरिजिया उसकी बकृता तिरिजिया क्या होगी तो आप से भी जानते हैं कि F बराबर क्या होता है R बटी 2 होता है क्या होता है F बराबर R बटी 2 होता है यानि कि R बराबर क्या हो जाएगा 2F हो जाएगा न यहाँ 1 रख देंगे और 3 का गुणा कर देंगे तो F में 2 से करेंगे तो 2F और R में उनसे करें कि R तो जब R बराबर 2F होता है तो यानि कि हम लोग को R का ही भेलू निकालना है बकरता तिर्जिया को R से पर दसित करते हैं तो R बराबर क्या हो जागा? दो गुणे F, F का भेलू कितना है? 10 तो R बराबर कितना हो जागा? अगला देखिए कोशन क्या कह रहा है? काफी important कोशन है संदार प्रस्टन देखिए कोशन है कि निर्गत कीरण और अभिलम के बीच के कोण को क्या कहते हैं? तो देखिए निर्गत कीरण और अभिलम के बीच के कोण को हम लोग परावर्तन कोण कहते हैं हाना अब देखे इस question में थोड़ी से हमको doubt बनी हुई थी लेकिन देखे ये clear है परवर्तन ही कोण उसे हम लोग कहते हैं हाना तो एक बार आपको doubt लग रही है तो एक बार चेक कर लेज़ेगा लेकिन 100% सही है कि इसका answer जोगावा परवर्तन कोणी होगा आप ऐसे पड़े हो सुक्ष्मधार का उपियोग होता है कि संठीक में बिल्कुल की जाघा और टियुक्तर हो जाएगा अगला दिखिये प्रशन क्या कहरा है अगला प्रशन है कि कि इस लेंस के द्वारा सिर्फ काल्प्निक परत्वीं ही बन सकता है वह कौन ऐसा लेंस है जिसके दवराकियों क प्रशन वाब जो भी बच्चे दे और है अगा दिखेए प्रशन ख्या ऊक्तरा है चलिए तो प्रश्च्णय प्रश्ण की परावर्तन के नियम से निदारित होता है यह आप सभी जानते हैं इस तरह से आपका एक दरपण मालनी जी यह आपका दरपण हो गया यह आपका भी लंब हो गया यह किरण आ रही है यह किरण जा रही है तो आपको देखिए, यहाँ पी परवर्थन कोड़ बराबर अप वर्थन देगे हैं तो इसी चीज़ को आपको ध्यान देना है, यह एंसर नहीं होगा, उपर बला होगा, कि आपतन कोड़ बराबर परवर्थन कोड़, अच्छा है, परवर्थन कोड़ बराबर आपतन प्र दार्ड का और या फिर इनसे कोई नहीं होता है। कम्प्लेट कर लिया आप 40 के बासे और 40 हम लोग करेंगे कम्प्लेट देखिए तो प्रश्ण कहा रहा है कि मानव नित्रे की किस भाग पर किसी बस्तू का प्रत्वीम बनता है मानव नित्रे की किस भाग पर तो आपको बता है रेटीना या द्रिश्टी पटल आपको बताया है हैं कहां 500 प्लस कोश्चन के सीरिज में बताया थी बीना ओप्सन का बिलकुल तो रेटीना या द्रिश्टी पटल हो जाएगा अगला देखे कोश्चन काफी संदार कोश्चन है और कोश्चन कह रहा है कि तारों के टिम्टी माने की ब्याख्या किस सिधान पर अधारित होती है तारों का टिम्टी माना और देखे ये कोश्चन अब से पूछा जाता है काफी ज्यादा बार कि तारे क्यों टिम्टी माते है अखेर उसका कारण क्या होता है ये आप जरूर याद कर लिजेगा सब्जेक्टिव के लिए तो इसका क्या अंसर हो जागा option A number के वहीं मंडली आप पर दारित होता है अगला देखे काफी important question है काफी संदार प्रशन है कि नित्रे लिंस की focus दूरी अधिक हो जाने से कौन सा द्रिष्टी दोस हो जाता है नित्रे लिंस की focus दूरी क्या हो जाती है नित्रे लिंस की focus दूरी अधिक हो जाने से कौन सा जो होता है वह द्रिष्टी दोस होता है तो बिल्कुल इसका जो answer हो जाएगा वा क्या answer हो जाएगा जी तो इसका बिल्कुल correct उतर हो जाएगा क्या जिस दूर द्रिश्टी दोस हो जाता है यानि क्यों option हो जाएगा क्या जिस B number अगला देखे प्रश्णी क्या कह रहा है तो जो बच्ची वह प्रश्णी का जबाब दे रहे थी उनका बिल्कुल सही है अगला प्रश्णी है कि नेत्र में किसी बस्तू का बना परत्वीम होता है तो जितनी बच्ची का option C number जबाब है बिल्कुल उनका correct उतर है अगला देखिए प्रश्ण क्या कह रहा है तो अगला जो प्रश्ण है हम सभी का काफी important question है बहुती संदार प्रश्ण है और प्रश्ण कह रहा है कि जो नेत्र निकट इस्तिद बस्तू को असपस्ट नहीं देख पाता है उसे उस नेत्र को क्या कहते है जो नीकट है उसे नहीं देख पाता है और दूर को साफसाब देखता है यानि कि दूर को साफसाब देखता है तो दूर दिरिश्टी दोस्ट हो गया है यानि कि क्या हो जागा option number E हो जागा ना चलिए क्या हो जाका option A number हो जागा तो जितने मुची A number दे रहते हैं बिल्कुल correct उतर है अगला दीखे काफी संदार question है और question कहा रहा है कि स्वेध प्रकास की किरण जब किसी प्रिजमी से होकर के गुजरती है तब जो burn यानि कि सबसे अधिक जो बीचलित हो जाता है दूर या निकट बस्तू को साब साब देख सकने माली गुण को हम लोग क्या कहते है और यह आपकी परिभासा भी हो जाएगी समंजन चमता तो इसे आप याद कलीजेगा कि समंजन चमता किसे कहते है तो बस आप इतना लिख देंगे अगर अप परिख्षा में लिख देंगे तो बिलकुल अपका पूरा का पूरा अंग मिल जाएगा चलिए अगला कोश्चन देखिए काफी संदार कोश्चन है कोश्चन कह रहा है जारा द्रिष्टी से तो बाइफोकल लेंज से किया जाता है अना तो बाइफोकल लेंज क्या है अपसन नमबर बी नमबर में तो बी अपका बिलकुल करेक्ट उतर हो जाएगा अगला देखिए प्रश्चन कह रहा है काफी इंपोटेंट और संदार कोश्चन है दहन अपकरिया कौन है तो पेट्रॉल का जलना ये काफी बार हमने आपको बताया है तो बिलकुल अपका सी नमबर अपसद सही हो जाएगा लगला देखिए कोश्चन काफी इंपोटेंट कोश्चन है फड़ा फड़ जबाब देते रही है कह रहा है प्रेश्चन के सुष्चन किस प्रकार के अभिक्रिया है तो यह एक प्रकार की उसमा छेपी अभिक्रिया है तो उसमा छेपी आपका एंसर हो जाएगा उसमा छेपी और उसमा छेपी अभिक्रिया जो होता है तो यहां भी एंसर हो जाएगे क्या चीज? गाडी के सामनी कौसा दरपन लगा होता है? उत्तल दरपन लगा होता है यानी कहो जाएगा option क्या जिस B number अगला दीखे काफी संदार कोशन है कह रहा है कि गाड़ी की यानि कि मोटर काड़ी की headlight में किसका प्रियू किया जाता है तो किया जाता है और तल दरपन का यानि कि होजागा option C number तो जितने बचे का option C आ रहा है उनका बिल्कुल correct उतर है अगला दीखे कोशन क् कि लेंस की छमता का मातर क्या होता है लेंस की छमता का मातर क्या होता है जी तो डाइप्टर होता है तो डाइप्टर कहां पे दिया गया है तो option E number पे दिया गया है तो option E number बिल्कुल सही उतर है फटाफट जबाब देते रहे हैं लाइक कभी तक नहीं किया है जो बच्ची नेकी हैं फड़ा-फट शीं कर दिजिए और चैनल पे पहली बाई सभ्सक्राइब जरुर में कीजिए है back और बोल्कल उसे हम लोग क्या कहते हैं की रन्रे कहते हैं का punch Hoje को शहब करने और संथार कोशन कि दो दंढ़ चंता वाले लिंज सब्सक्राइब रोसन अब तब को हमने समझाय था क्या समझाय था कि बराबर क्या होता है हंडेट बटे एफ होता है कब जब सेंटीमिट्र में दिया गया हो तो है यह भी सोग करेंगे तो यहांगा कर दिजिए सो बट्टी टू हो जाएगा तो कट के गदर क्या हो जाएगा यानि कि 50 सेंटीमीटर हो जाएगा तो 50 सेंटीमीटर देखे कहाँ आप दिया गया है और अपसन नमबर डी में दिया गया है तो अपसन नमबर डी अपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगले नमबर प्रस्ट देखे क्या क्या रहा है कि एलकेन का समाने सुत्र क्या होता है काफी important question है कि एलकेन का समाने सुत्र क्या होता है देखे यह एलकेन एलकेन और एलकाइन होता है यह तीन होता है यह तीनों काफी ज़्यादा important होता है किसी ने किसी साल या इस में से तीनों में से पूछी दिया जाता है तो एलकेन का समाने सुत्र होता है CnH2n प्लस 2 होता है हाना CnH2n प्लस 2 होता है तो इसे आपको टिक कर देनी होगी जहां भी भी आएगा तो अगला देखिए अगला क्या कर रहा है और देखिए आपको समझा देते है कि अगर एलकेन देखिए यहाँ पे एक होता है एक होता है एलकेन एक होता है एलकेन और एक होता है एलकाइन एलकेन होता है और एक होता है अलकाइन अलकाइन हाना यह तीन होता है तो जब भी आपको alkin पुछेगा तो 2 वाले बताना है यानि कि cn h2n पलस 2 बताना है ठीक है जब भी alkin पुछेगा तो cn h2n बोलना है जब भी alkin बोलनेगा यानि alkin तो cn h2n माइनस का 2 बताना है यानि कि 2 जोर 2, 2 छोर 2, 2 गहाटा दो यानि कि अगर alkin पुछेगा तो cn h2n में 2 जोर देनी है अगर alkin पुछेगा तो cn h2n में 2 को भगा देना है हटा देना है उसको और अगर अलकाइन पुछेगा तो CNH2N में माइनस 2 कर देना है CNH2N आप माइनस 2 कर देना है ठीक है कि आपका सुत्र हो जागा तो तीनों समझ में आ गया होगा चलिए तो आप गलती नहीं किजिएगा अगले देखें क्या कहा रहा है कौन सा पादप नियंतरक फल बेशने वालों दोरा उप्यों किया जाता है option कहला है कि जिब्रेलीन इथलाइन या फिर औकजीन तो किसका किया जाता है इथलाइन के किया जाता है यानि कि option हो जाएगा किया चिस C number इथाईलीन लिखेगा ठीक है परिक्षा में यहाँ पर इथाईलीन नहीं होता है आथाईलीन होता है यहां पर E होगा, यहाँ पर E की जाओगा तो ओधाईलीन, आचाई एथाईलीन जो कोई भी आप्को टिक करते नहीं यानि के घुला लगा देनी है काफी संदार प्रशन है कि तामबा और जिंकी की मिस्तर धातू को कहते हैं पीतल कहते हैं तो देखिए तामबा और जिंकी की मिस्तर धातू को क्या कहते हैं या फिर एस्टील कहते हैं तो देखिए तामबा और जिंकी की मिस्तर धातू कहते हैं पीतल कहते हैं यानि कि option हो इपर पश्षण क्या रहा है प्रश्ण है कि असपर द्रिश्टी की निम्तम दूरी कितनी होती है यह तो 25 cm होती है कितनी होती है चीज सैंटिमीटर होती है तो 25 cm में आपको यहाँ पे टिक कर देनी किस पर कर देनी है टिक option AP अगला देखे question काफी संदार question है यहाँ पे देखी काफी बच्चे इसका उत्तर गलत दे पाएंगे देखे question गह रहा है कि एक परकास किरण समतल दरपन पर लंबोत आपतित होती है तो परवर्तन कुण का मान कितना होगा समतल दरपन पर लंबोत आपतित होती है तो जब लंबोत आपतित होगी देहां पर 0 डिगरी भाली होगा काफी बच्ची कहेंगी सर 90 डिगरी होगा कैसे होगा देहां देहां से देखिए 0 डिगरी कैसे होगा यहाँ पर यह अपका अभी लंब हो गया या अपका आप्टित कृरण हो गया यह जाने वाला के ठीक है यह कहारा है कि पहर क्रकास समतर द्रणप लंबवत आप्टित होती है विब अभी लंप नहीं पय नियाए लंबवत तो जब पर द्रणप कर फेर वह वापस ही चलिए जलेगी मने अगर आ रही है तो चली जाएगी न ऊसी से क्योंकि आपको पता है की आपたइस्गेरण यहां से आ रही है और यहां आपको चली जाएगी तो आपका एफका प्रस्ष्ञ कहा रहा है समझें यह आपका धरपण हो गया और यहां प्रस्ष्ण कहें रहा है कि न Itu few Nadal avelotta जा कि restor caffeine next का काफी जगए इसका 90 दिया गए होगा तो 90 नहीं होगा आपका 0 डिग्री ही होगा ओके चलिए अगला प्रशन देखे क्या कहा रहा है काफी important question है question कहा रहा है कि lens में कितने मुख्य फोकस होते हैं तो lens में मुख्य फोकस हो के संकी कितने होती है दो होती है अगला देखे प्रशन क्या कहा रहा है कि कारबन की सन्यूजक्ता क्या होती है दो होती है चार होती है छे होती है बार होती है तो कारबन के जो सन्यूजक्ता होती है वो चार होती है इसे आप याद करके जरूर रखेगा कि कारबन के सन्यूजक्ता चार होती है अगला कुछ प्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक इसका answer जो होगा चिंपेंजी देंगे तो चिंपेंजी नहीं होगा आपका option A होगा चीन के विद्यार्थी से होगा किस से होगा चीन के विद्यार्थी से होगा हाँ इसका बिल्कुल उत्तर हो जागा option A number ठीक है चलिए अगला प्रशन देखे क्या कह रहा है कि नर यूगम त अगला प्रशन देखे क्या कह रहा है कि मनुसुव में सांस लेने और चोड़ने की इंपोटेंट कोशन है कह रहा है कि लेंस की चमता का ऐसा ही मातरक होता क्या है लेंस की चमता का ऐसा ही मातरक तो देखे लेंस की चमता का जो ऐसा ही मातरक होता है वो पर मीटर होता है यानि कि option जो आपका दिया गया है वो आपका C नमल हो जाएगा और जो यहाँ पर M बना करके अब माइनस का 1 तरह की लिखा जा रहा है पावर में तो उसको पर मीटर बोला जाता है चले अग्ला कोशन देखे क्या कह रहा ह्य काफी बड़िया कोशनों की चंद्रवाप्त्रुचा निपर पर्टित होता है या फिर काल परतित होता है Parte होता है काला पर्तित होता है यानि को अप्शन हो जाएगा डी नमबर अगला दिखे प्रश्णी क्या कह रहा है अगला प्रश्णी के बीदू चुम्बक बनाने में प्राया कीस पदार का उप्यो होता है बीदू चुम्बक बनाने में तो बीदू चुम्बक आठ बर्ग होते हैं या फिर 18 बर्ग होते हैं तो आवर्ट सर्णी में जो है वो 18 बर्ग होते हैं यानि कि ऑप्सन जो हो जागा वो डी नमबर आपका बिल्कुल क्या है करेक्ट उतर है अगला देखे प्रशन क्या कह रहा है हम सभी क्या कि जल का पी एच मान कितना होता है कि पदार्थ से अक्सीजन का निस्कासन क्या कहलाता है किसी पदार्थ से अक्सीजन का निस्कासन क्या कहलाता है अक्सी करण कहलाता है और करण कहलाता है संचारन कहलाता है या इनि में से कोई नहीं कहलाता है तो किसी पदार्थ से अक्सीजन का जो निस्कासन कहलाता है वो तंत्र में जो हीरण होते हैं वह कौन से उपभोगता होते हैं तो वह होते हैं आपको प्रात्मी को उपभोगता होते हैं यानिकी उप्शन हो जागा बीनमर अगला देखे question second last question है काफी important question है का iodine की कमी से कौन सा रोग होता है बाबू ता iodine की कमी से आपको होता है घेंगा रोग तो यानि कि घेंगा रोग आपका जो option d number दिया गया है आपका बिल्कुल correct उतर हो जागा और यह रहा last question लेकिन इसके पहले अभी तक लाइक ने किए तो प्लीज लाइक जरूर कीज़ेगा जिसे मेरा मनोबल वड़े आपके लिए ऐसे ही हम काम करते रहें बड़ियां से आपका support करते रहें और आप भी हमारा support करते रहें लाइक करके आप चैनल को सब्सक्राइब ने किए तो कर लेजिए जिसे के आगे साब को वीडियो मिले और हाँ अभी तक आप हम क्या कह रहा है कि कुछ जुगालिक कुछ जानवर जुगालिक करते हैं किसले जुगालिक करते हैं बाबू